Hello everyone, welcome to engineer study circle. I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से आप लोग पढ़ाई कर रहे होंगे और सब लोगों की प्रिपरेशन बहुत अच्छे से चल रही होगी। यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं, अब जो हम लोगों का यहाँ पे रहेगा टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस हम यहाँ पे आपके लिए लेके आए हैं, जिसमें आपके पर्यायवाची हैं, विलोम शब्द हैं, अलंकार और आपका जितने छंद हैं, अनुप्रास अलंकार हो गया आपका, ठीक है, रस हो गए और वाक्य कैसे होते हैं, इन सब के बिहाफ पे जैसे जैसे क्वेश्चंस होते हैं वो सब हम लोग यहाँ पे करने वाले हैं। तो लास्ट तक के लिए आप बने रहिएगा हमारे साथ और आप गारंटी से यहाँ पे बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें सीख के जाने वाले हैं। और सेम एग्जाम का पैटर्न आपका यही रहेगा, ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पे तो हमने आपको टेन क्वेश्चन रखे हैं ईच टॉपिक पे, बट एग्जाम में आपको वन और टू ही आएंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अमृत का पर्यायवाची शब्द है। तो अमृत का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? अमृत का पर्यायवाची शब्द होता है यहाँ पे विष, सुधा, मधुप और आम्र। तो जैसा कि हमको पता है क्या होता है यहाँ पे, सुधा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। पृथ्वी का पर्यायवाची शब्द है। पृथ्वी का पर्यायवाची मतलब एक ऐसा उसी के समानार्थी शब्द भी पर्यायवाची शब्द को ही कहते हैं। पृथ्वी का रत्न गर्भा होगा, हिरण्य गर्भा होगा, वसुमती है या स्वर्ण स्वर्णमयी है। तो करेक्ट आंसर है आपका रत्न गर्भा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शत्रु का पर्यायवाची शब्द है। शत्रु का सहचर होता है, अरि होता है, अनुज होगा और सखा होगा। तो जो शत्रु का है वो क्या बन जाएगा यहाँ पे, अरि। अरि शब्द शत्रु का कैसा है, पर्यायवाची है। खर का पर्यायवाची शब्द क्या है? खर का रावण है, कुंठित, गधा और मूर्ख। जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा है यहाँ पे, गधा। नेक्स्ट मूव करते हैं, अनंत का पर्यायवाची शब्द है। अनंत का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? निस्सीम होगा, भगवान, शेषनाग, बंधन। तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा, निस्सीम होगा। I hope आप बहुत अच्छे से आपको समझ में आ रहा है, तो लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आप ये टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस आपके ऐसे हैं कि जिनमें से अगर आपको एक भी क्वेश्चन एग्जाम में मिल जाता है तो एक भी गलती नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अनिल का पर्यायवाची शब्द है। अनिल का पर्यायवाची क्या शब्द है? चक्रवात, पावस, पवन और अनल। तो अनिल का क्या है यहाँ पे, पवन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्तन्य का पर्यायवाची शब्द क्या है? खीर, पेय, कौंद और दूध। तो स्तन्य को, स्तन्य को ही क्या बोलते हैं, दूध बोलते हैं, ये इसी का पर्यायवाची है। नेक्स्ट है, अरविंद का पर्यायवाची शब्द क्या है? अरविंद का पर्यायवाची देखते हैं, अरच निवासी है, अरबी है, कमल है और भ्रमर है। तो अरविंद को कमल को भी, कमल को ही क्या बोलते हैं, अरविंद बोलते हैं। नेक्स्ट मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मृगेंद्र का पर्यायवाची शब्द क्या है? मृगेंद्र का आपका शार्दुल होगा, अही होगा, हिरन है या कुरंग है। तो मृगेंद्र का आपका क्या है यहाँ पे, शार्दुल है। नेक्स्ट मूव करते हैं, जाह्नवी का पर्यायवाची शब्द क्या है? जाह्नवी का संसार है, जानने वाली, सुरसरी और जहन्नुम। तो जाह्नवी का पर्यायवाची क्या है? सुरसरी है। नेक्स्ट है आलोक का विलोम शब्द। अब विलोम शब्द देखते हैं तो आलोक का विलोम शब्द क्या होगा? अद्भुत, अज्ञात, अंधकार और रात्रि। आलोक प्रकाश होता है तो अंधकार इसका क्या हो गया? विलोम हो गया। ज्येष्ठ का विलोम शब्द है, ज्येष्ठ मतलब सबसे बड़ा, तो कनिष्ठ, पूर्व और भूत और अजक, तो यहाँ पे क्या होगा? कनिष्ठ। पर्यायवाची ज्येष्ठ का क्या होता है? कनिष्ठ होता है। स्थावर का विलोम शब्द क्या हो गया? स्थावर मतलब रुका हुआ, संचल, चंचल, चेतन और जंगम, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? जंगम है। नेक्स्ट है गमन का विलोम शब्द क्या हो जाएगा? गमन का जैसे सबको पता है क्या होता है? आगमन होता है। नेक्स्ट है मौन का विलोम शब्द, मौन मतलब चुप होना, तो मौखिक आपका क्या हो जाएगा? बोलना। नेक्स्ट है रेखांकित छापे शब्द के लिए उपयुक्त विलोम शब्द का चयन करो। वह अपने विषय का पूर्ण यानी कि अभिज्ञ है, तो अभिज्ञ का आपको बताना है क्या होगा, तो अभिज्ञ का आपको यहाँ पे बताएंगे उसका क्या हो जाएगा? अनभिज्ञ हो जाएगा। नेक्स्ट है यहाँ पे संपन्न व्यक्ति की व्यथा नहीं जान सकता, ठीक है, तो संपन्न का क्या हो जाएगा? संपन्न का क्या होता है? विपन्न होता है। क्या होता है? विपन्न। नेक्स्ट है विस्तार का विलोम शब्द, विस्तार मतलब बढ़ा कर लिखना, तो इसका क्या हो जाएगा? संक्षेप। संक्षेप मतलब छोटा करके लिखना। गरिमा का विलोम शब्द क्या होता है? गरिमा का विलोम शब्द होता है लघिमा। क्या होता है? लघिमा होता है। नेक्स्ट है मौखिक का विलोम शब्द, मौखिक का क्या होता है? लिखित होता है। आप यहाँ पे ये देखेंगे कि बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो हमारे डेली लाइफ में होते हैं और उनको हम मेनी टाइम्स पढ़ चुके होते हैं, रिपीटेड होते हैं, तो वो हमें याद रहते हैं। नेक्स्ट है जो कभी, जो पहले कभी ना हुआ हो, यहाँ पे क्या है, आपका एक शब्द बताना है, ठीक है, तो जो पहले कभी ना हुआ हो उसको क्या कहते हैं? अभूतपूर्व कहते हैं। क्या बोलते हैं? अभूतपूर्व। नेक्स्ट है हमारा जो कहा ना जा सके, तो जो कहा ना जा सके उसको क्या कहेंगे? अकथनीय कहेंगे। नेक्स्ट है समय की दृष्टि से जो अनुकूल हो तो उसको क्या बोलते हैं? समयानुकूल बोलते हैं। नेक्स्ट जो सब कुछ जानता हो तो सर्वज्ञ, जिसे सब कुछ पता हो उसको क्या कहते हैं? सर्वज्ञ कहते हैं। जिसकी गर्दन सुंदर हो तो उसको क्या कहेंगे? सुग्रीव कहेंगे। सब बच्चे कमेंट करके हमें बॉक्स में बताएंगे कि उनको आउट ऑफ यहाँ पे उसको उनको कितने यहाँ पे करेक्ट हुए हैं। नेक्स्ट है आपका लौकिक। लौकिक किसके लिए यूज़ किया जा सकता है? लौकिक उसके लिए यूज़ किया जा सकता है जो इस इस लोक की बात हो, ठीक है, मतलब जो इस लोक की बात करेंगे तो उसको क्या कहेंगे? लौकिक कहेंगे। नेक्स्ट है पुरुष और स्त्री के जोड़े को क्या कहते हैं? सबको पता है दंपति बोलते हैं। क्या बोलते हैं? दंपति। विधानमंडल द्वारा पारित या स्वीकृत विधि, तो उसको क्या कहेंगे भैया? अधिनियम बोलेंगे। क्या बोलते हैं उसको? अधिनियम बोलेंगे। ये सब बहुत ध्यान से समझिएगा ताकि एग्जाम में कभी भी पूछा जाए तो आप बिना मिस्टेक किए हुए उसको आंख बंद करके फटाफट कर सकें।
कार्य को नए ढंग से करने की पद्धति। आप कोई भी कार्य नया तरीके से करेंगे तो वो क्या हो जाएगा? नवीनीकरण कहलाता है। क्या कहलाता है? नवीनीकरण। निश्चित समय के भीतर पत्र का उत्तर ना प्राप्त होने की दशा में अनुबोधक के रूप में भेजा जाने वाला पत्र, यानी कि आप एक लेटर किसी को दो और समय पे वो उसका आंसर ना मिले तो उसके बाद में उसको क्या कहेंगे? तो उसको बोलते हैं अनुस्मारक। क्या बोलते हैं? अनुस्मारक। नेक्स्ट है, अब यहाँ पे आपको बताना है कि ये किस प्रकार के वाक्य हैं, ठीक है। राम पढ़ता है तो ये कैसा वाक्य है? सरल वाक्य है, संयुक्त वाक्य है, मिश्रित वाक्य है और इनमें से कोई नहीं है। तो राम पढ़ता है वो कैसा वाक्य है? एक सरल वाक्य है। नेक्स्ट है, उसने परिश्रम तो बहुत किया किंतु सफलता नहीं मिली। क्या है? उसने परिश्रम तो बहुत किया किंतु सफलता नहीं मिली। तो ये कैसा वाक्य है? ये एक संयुक्त वाक्य है। कैसा वाक्य है ये? संयुक्त वाक्य है। संयुक्त वाक्य वो वाक्य होते हैं जो दो वाक्यों को मिलाकर बनाए जाते हैं, उनको संयुक्त वाक्य कहते हैं। नेक्स्ट पढ़ते हैं, यदि सही दिशा में परिश्रम करोगे तो अवश्य सफल हो जाओगे। ठीक है, तो दूसरा क्या है आपका? यहाँ पे आपको बताना है यही, यदि सही दिशा में परिश्रम करोगे तो अवश्य सफल हो जाओगे। ये कौन सा वाक्य है? ये मिश्रित वाक्य है। कौन सा है? मिश्रित, यानी कि कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बोलेंगे। इसमें क्या होता है, एक वाक्य दूसरे वाक्य पे डिपेंडेंट होता है। ठीक है, डिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट वाक्य इस पे चलते हैं। मतलब इंडिपेंडेंट मतलब आप बोल सकते हैं कि जो आश्रित और पराश्रित होता है। ईश्वर तुम्हें सफलता दे, तो ये कैसा है भैया? हम इसमें क्या कह रहे हैं? ईश्वर तुम्हें सफलता दे, ये इच्छावाचक है, है ना, इच्छावाचक कर रहा है कि ईश्वर तुम्हें सफलता दे। संतोष से बढ़कर सुख नहीं है। ठीक है, ये तो कौन सा वाक्य हो जाएगा? सरल, यानी कि सरल वाक्य वे वाक्य होते हैं जो एक स्टेटमेंट को कहते हैं और एक सिंपल एक आपका डिक्लेरेशन कहा जाता है, वो सरल वाक्य होते हैं। मजदूर मेहनत करता है किंतु उसके लाभ से वंचित रहता है। ठीक है, अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा? संयुक्त वाक्य हो गया। क्या वाक्य हो गया यहाँ पे? संयुक्त वाक्य हो गया, क्योंकि मजदूर मेहनत तो करता है पर उसके लाभ से वंचित रहता है, तो ये कौन सा वाक्य है? संयुक्त वाक्य है। राजनीति अब एक व्यवसाय बनती जा रही है, गुंडागिरी के बल पर चलती है। ठीक है, तो यहाँ पे कौन सा होगा? राजनीति एक व्यवसाय बनती जा रही है, तो राजनीति और किस पे चलती है? गुंडागिरी पे चलती है, तो दोनों एक दूसरे पे डिपेंडेंट हो गए। पहला वाक्य दूसरे पे क्या है? डिपेंडेंट है। ठीक है, तो यहाँ पे ये कौन सा वाक्य हो जाएगा? मिश्र वाक्य, यानी कि मिश्रित वाक्य हो गया। नेक्स्ट है, आज बहुत पानी गिरा। आज बहुत पानी गिरा, ये तो साधारण वाक्य हो गया, सिंपल। साधारण या सरल आपका दोनों कैसा ही है? सेम ही है, साधारण और सरल। नेक्स्ट है, तुलसीदास ने कहा कि विनाश काल में मनुष्य की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है। ठीक है, तो ये कैसा वाक्य हो जाएगा? ये मिश्र वाक्य हो गया, क्योंकि इसमें दो तीन चीज़ें क्या हुई हैं? मिली हुई हैं। तुलसीदास ने कहा, ठीक है, फिर विनाश काल में और मनुष्य की बुद्धि भ्रष्ट हो जा भ्रष्ट हो जाती है, तो ये मिश्रित वाक्य हो गया।
उसे अब अकेला नहीं रहा जाता, ठीक है। ये कैसा वाक्य है? इस वाक्य को बोला जाएगा आपका भाववाचक। कैसा? वो वहाँ पे एक भावना दिखाई जा रही है कि अब वह अकेले नहीं रह पा रहा। नेक्स्ट है वाक्य के, अब यहाँ पे वाक्य को शुद्ध और अशुद्ध वाक्य भी यहाँ पे दिए गए हैं, उनको देखिए। जो त्रुटिपूर्ण भाग होगा आपको वो बताना है, जो एरर स्पॉटिंग बोलते हैं। मैं पटना गया तो उसे तो उस समय मेरे पास केवल बीस रुपए मात्र थे। तो इसमें से जो गलत है वो कौन सा है? मैं पटना गया तो उस समय मेरे पास केवल मात्र बीस रुपए थे। तो इसमें से क्या होगा? केवल बीस रुपए मात्र थे, ये गलत है। अब गलत है तो क्यों, ये भी तो पता होना चाहिए ना। गलत वो इसलिए है क्योंकि यहाँ पर केवल भी लिखा है और मात्र भी लिखा है, है ना। तो या तो लिखे बीस रुपए मात्र थे या लिख दें केवल बीस रुपए थे। तो इस तरीके से ये क्या हो गया, गलत हो गया। नेक्स्ट देखते हैं, वाक्य के अशुद्ध भाग का चयन फिर से करना है। राम राज्य में, राम राज्य में शेर और बकरी एक घाट पर पानी पीती थी, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या गलत हो गया? तो यहाँ पे तो सबको पता है पानी पीती थी, तो यही क्या है आपका रॉन्ग हो गया, पानी पीते थे, ठीक है, ये होगा। नेक्स्ट है वाक्य के अशुद्ध, फिर से राजा दशरथ को चार पुत्र, राजा दशरथ को चार पुत्र राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न पैदा हुए थे। तो यहाँ पे त्रुटि क्या है बताओ, गलत क्या है? पहले ही हो गया राजा दशरथ को, तो राजा दशरथ को नहीं है, राजा दशरथ के। नेक्स्ट है हमारा एक वर्ष में, एक वर्ष से मैं जिस पुस्तक की रचना में संलग्न था, आज उसे छपे आकार में देखकर मेरी प्रसन्नता का ठिकाना नहीं रहा, ठीक है। तो यहाँ पे करेक्ट क्या है, यहाँ पे गलत ये है, आज उसे छपे आकार में देखकर, ठीक है। छपे आकार में देखकर क्या होता है, मतलब छपे आकार में तो ये तो गलत ही हो गया ना, पढ़ने में ही आपको लग रहा गलत है, ठीक है, या छप जाने के बाद ऐसे होगा। नेक्स्ट है आपका छायावाद के युग में राष्ट्रवादी विचारधारा के उन्नत स्वर सुनने को मिलता है। तो यहाँ पे क्या गलत होगा, सुनने को मिलता है, तो सुनने को मिलता है ये आपका गलत है, ठीक है। बाकी को सुनने को मिलता है या सुना जाता है, इस तरीके से विचारधारा के उन्नत स्वर सुनने को मिलते हैं ऐसे। नेक्स्ट है, आज भ्रष्टाचार हर क्षेत्र में भ्रष्टाचार के रूप में जाना जाता है। यहाँ पे जो सा गलत होगा वो कौन सा है, यहाँ पे जाना जाता है, ठीक है, क्या गलत है, जाना जाता है। कैसे, आज भ्रष्टाचार हर क्षेत्र में भ्रष्टाचार के रूप में जाना जाता है या हर रूप में होता है ऐसे। नेक्स्ट है, राम के धनुष भंग करते ही दूसरे राजाओं के वक्ष पर सांप लौटने लगे। तो यहाँ पे क्या होगा, वक्ष पर सांप लौटने लगे, ये हमारा क्या होगा यहाँ पे, ये गलत होगा। नेक्स्ट है, जब पृथ्वी पर पाप और अत्याचार बढ़ते हैं तब ईश्वर किसी ना किसी महापुरुष के रूप में पृथ्वी पर अवतार लेता है। तो यहाँ पे कौन सा करेक्ट करेक्ट होगा? तो क्या है, तब ईश्वर किसी ना किसी महापुरुष के रूप में, ठीक है, तो ये इसका क्या है, त्रुटिपूर्वक है। जब पृथ्वी पर पाप और अत्याचार बढ़ते हैं तब ईश्वर किसी ना किसी महापुरुष के रूप में पृथ्वी पर अवतार लेता है। क्योंकि यहाँ पे ऑलरेडी बोल दिया गया है कि पृथ्वी पर अवतार लेता है ना, तो पृथ्वी तो यहाँ पे तब यहाँ पे क्या करेंगे, नहीं यूज करेंगे। जब पृथ्वी पर पाप और अत्याचार बढ़ते हैं, ईश्वर किसी ना किसी रूप महापुरुषों के रूप में पृथ्वी पर अवतार लेता है, तो इसलिए हमारा गलत कौन सा हो जाएगा, बी गलत हो गया। नेक्स्ट है हमारा पॉइंट, अपराधी और निरपराधी का अंतर करना कठिन है। तो यहाँ पे जो क्या है, निरपराधी, ठीक है, तो क्या होगा, निरपराधी, अपराधी और निरपराधी का यहाँ पे निरपराधी का होगा। नेक्स्ट है, दिवाली पर कुछ लोग चमचमाती चांदी के बर्तन खरीदने का लाभ संवरण ना कर सके, ठीक है, तो इसमें कौन सी है आपका, तो चमचमाती चांदी के बर्तन। अरे भैया चांदी है तो वो अपने आप ही चमचमाएगी, ठीक है, तो उसमें चमचमाती चांदी के बर्तन का नहीं होगा। नेक्स्ट है, आसमान पर चढ़ना का अर्थ क्या। अब यहाँ पे आपको मुहावरे हैं तो मुहावरे आपको बताने हैं कि क्या होगा, ठीक है। आसमान पर चढ़ चढ़ाना, तो इसका करेक्ट मीनिंग क्या होगा, अत्यधिक अभिमान करना, कठिन काम के लिए प्रेरित करना, बहुत शोर करना, अत्यधिक प्रशंसा करना। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, अत्यधिक प्रशंसा करना। क्या हो जाएगा, अत्यधिक प्रशंसा करना। नेक्स्ट है, आँख की किरकिरी होना का अर्थ। आँख की किरकिरी होने का अर्थ क्या होता है, यहाँ पे करेक्ट आपको बताना है। अप्रिय लगना, धोखा देना, कष्टदायक होना, बहुत प्रिय होना। तो जो गलत है वो क्या है आपका, आ, मतलब अर्थ क्या होगा, अप्रिय लगना। लाल पीला होने का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे, लाल पीला है क्रोध करना। लाल पीले का अर्थ क्या होता है, क्रोध करना। नेक्स्ट है सिर हथेली पर रखना, ठीक है, सिर हथेली पर रख देने का मतलब क्या होता है आपका, मरने के लिए तैयार होना। क्या है, मरने के लिए तैयार होना। नेक्स्ट है अंतर, अंतर के पट खोलना का अर्थ। अंतर के पट खोलने का अर्थ हो जाएगा आपका कि विवेक से काम लेना। क्या है हमारा यहाँ से, विवेक, अंतर के पट खोलना। अंतर के पट खोलने का अर्थ होता है विवेक से काम लेना। क्या होता है, विवेक से काम लेना। नेक्स्ट मूव करते हैं, अंगूठी का नग होना का अर्थ क्या होता है। अंगूठी का नग होना मतलब बहुत सुंदर होना, छिपा हुआ, बहुत प्रिय और अनुरूप जोड़ा होना। तो इसका अर्थ होता है बहुत प्रिय होना। अंगूठी का नग होने का अर्थ क्या हो गया, बहुत प्रिय होना। काम काज में कोरा होना का अर्थ क्या होता है, आपका आ, काम ना करना, काम समाप्त करना, काम पूरा करना, काम ना जानना। काम को में क्या होगा आपका? काम ना जानना, जिसको काम नहीं आना तो काम काज में कोरा होना। नेक्स्ट है जुबान पर लगाम ना होने का अर्थ क्या है? स्पष्टवादी होना, अनावश्यक रूप से स्पष्टवादी होना, सदैव कठोर वचन कहना या सर्वत्र अपनी वाग्मिता दिखाना। तो अनावश्यक रूप से स्पष्टवादी होना का अर्थ क्या क्या होगा? यही अर्थ होगा जुबान पर लगाम ना होना। नेक्स्ट है टस से मस ना होना। टस से मस ना होने का अर्थ क्या हो जाएगा? अनुन अनुनय विनय से ना पसीजना, मतलब आप किसी की कितनी भी विनती कर लो पर वो टस से मस ना हो। नेक्स्ट है टांग अड़ाना का अर्थ क्या होगा? टांग अड़ाना का अर्थ मतलब क्या होगा? बदनाम करना, बिना कारण लड़ना, गलत काम करना या अवरोध पैदा करना। तो उसका अर्थ क्या हो जाएगा? अवरोध पैदा करना। जैसी करनी वैसी भरनी। यहाँ पे अब हम किसकी बात कर रहे हैं? लोकोक्तियों की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर रहे हैं? लोकोक्तियों की। तो आप कमेंट करना ना भूलिएगा कि आउट ऑफ हंड्रेड आपके कितने सही हुए हैं, क्योंकि उसी से आपको पता चलेगा कि आपके एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कैसी रही है, कैसी चल रही है। जैसी करनी वैसी का अर्थ क्या है? कार्य के अनुसार परिणाम मिलता है, जो जितना उधार लेता है उसे उतना ही लौटाना पड़ता है, या बुरे काम का बुरा परिणाम होता है। अच्छा फल चाहने वाले को बुरा काम छोड़ देना चाहिए। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? कार्य के अनुसार हमें क्या मिलता है? परिणाम मिलता है। चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए, इसका अर्थ क्या होता है? पैसा ही माँ बाप दोनों हैं, या अत्यधिक कंजूस होना, मक्खी चूस होना, या जान चली जाए पर पैसा ना जाए। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? अत्यधिक कंजूस होना, यानी कि चमड़ी जाए पर दमड़ी ना जाए। अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत, तो इसका अर्थ क्या होगा? इसका अर्थ समय रहते काम करना चाहिए, या फिर आपका क्या है, समय पर काम ना करने के बाद पछताना पड़ता है, नष्ट सफल की नष्ट फसल की रखवाली बेकार है, या अपने सामान की रक्षा पहले ही करनी चाहिए। तो अब पछताए हो तो जब चिड़िया उड़ गई खेत, तो इस चुग गई खेत का अर्थ क्या है आपका? समय पर काम करने के बाद पछताना पड़ता है, ना करने पर पछताना पड़ता है। छछूंदर के सर में चमेली का तेल, इसका अर्थ क्या है? आपको करेक्ट बताना है। दान के लिए सुपात्र ना होना, गंजे व्यक्ति के सर पर सुगंधित तेल लगाना, बिल्कुल अनपढ़ व्यक्ति को धन मिलना, या अयोग्य व्यक्ति को अच्छा पद मिलना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? अयोग्य व्यक्ति को अच्छा पद मिलना। नेक्स्ट, मांगे भीख गांव की जमा का अर्थ, ठीक है, मांगे भीख गांव की जमा का अर्थ अपनी असलियत भूलकर बात करना, भीख मांगकर गुजारा करना, ग्राम समाज की भलाई करना, या इनमें से कोई नहीं। नेक्स्ट मूव करते हैं, कोई हर घाट तो कोई बीर घाट, सॉरी कोई इर घाट तो कोई बीर घाट का अर्थ क्या है? बार बार कथन बदलना, तालमेल ना होना, तितर बितर होना, या बहुत चालाक होना। इसका करेक्ट आंसर क्या होता है? तालमेल ना होना। क्या है आपका करेक्ट आंसर? तालमेल ना होना।
नेक्स्ट है अपनी ढफली अपना राग का अर्थ क्या है? स्वतंत्र होना, अपना दुखड़ा रोना, संगठन का अभाव, सबका अपने अपने मन के अनुसार चलना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? सबका अपने अपने मन के अनुसार चलना, मतलब अपनी ढफली अपना राग बजाना। हंसुई के ब्याह में खुरपी का गीत अर्थ, ठीक है, मतलब हंसुई के ब्याह में क्या हुआ? खुरपी का गीत, इसका अर्थ क्या है? शादी का गीत है गाना, जश्न मनाना, असंगत बातें करना या निचले स्तर का कार्य करना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा असंगत बातें करना, मतलब क्या है? एक ही जैसी बातें ना करना। नेक्स्ट, जाके पाँव ना फटे बिवाई सो क्या जाने वीर पराई का अर्थ, ठीक है, मतलब जिसके, जो अपन, जिसके ऊपर जो बीतती है वही जानता है, दूसरों के बारे में वो नहीं समझता, दूसरों की पीड़ा या तकलीफ। नेक्स्ट है जस दूल्हा तस बाराती बने बाराती, मतलब जैसा दूल्हा वैसी ही बारात बनती है। तो इसका अर्थ क्या होगा? इसका अर्थ क्या होता है? <coughs> सभी साथी एक ही जैसे, मतलब भैया जैसी बारात है वैसे ही, जैसा दूल्हा है वैसे ही बारात होंगे। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सभी साथी एक ही जैसे। नेक्स्ट, अब यहाँ पे हम लोग रस की बात करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले आप जान लीजिए रस क्या होता है। रस का मतलब क्या होता है? आनंद होता है, ठीक है। जब हम कभी कोई भी काव्य पढ़ते हैं या सुनते हैं तो हमें उसमें जो भी आनंद की अनुभूति होती है उसे ही रस कहते हैं, ठीक है। आप कभी भी कोई ऐसा काव्य पढ़ लीजिए कि आपको वहाँ पे बहुत खुशी हो रही है, कभी आपको बहुत कॉमेडी वाला आपने देख लिया, कभी आपको बहुत सैडनेस फील हो रही है, करुण रस हो जाएगा वहाँ पे, ठीक है। कभी आपने को ऐसी मूवी जैसे आप ट्रिपल आर बहुत बच्चों ने देखी होगी तो उनको वीर रस की उतना अनुभूति हुई होगी, ठीक है। कभी क्रोध वाला देख लो, ठीक है, जैसे के जी एफ देख लो तो आपको रौद्र रौद्र यानी कि क्रोध का यानी कि इस तरीके से हो जाएगा। कोई हॉरर देख लो तो फिर भयानक हो जाती है। तो ये सब चीज़ें जो हम लोगों की सेंटिमेंट्स हैं इन्हीं को क्या कहते हैं? रस कहते हैं। तो इसी के साथ में क्वेश्चंस भी करते जाएंगे और यहाँ पे थोड़ा थोड़ा उसका रिवीजन भी करते जाएंगे। बट अगर जिन बच्चों ने हमारा हिंदी का सिलेबस वीडियो नहीं देखा है तो वो प्लेलिस्ट में जाके सबसे पहले UPSSSC JE 2018 Hindi का सर्च करेंगे तो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा और वहाँ से आप पूरी हिंदी वहाँ पे पढ़ सकते हैं। स्थायी भावों की कुल संख्या कितनी होती है? स्थायी भावों की कुल संख्या कितनी होती है? नाइन होती है। नेक्स्ट बात करते हैं रस के जितने भी भाव होते हैं उनके उनके भावों को स्थायी भाव कहते हैं। जैसे शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है? शांत रस का स्थायी भाव देखा जाएगा तो यहाँ पे शांत रस का स्थायी भाव होता है शम भी होता है, निर्वेद है, वैराग्य है और वीतराग है। क्या है आपका? सम, निर्वेद, वीतराग ये है। तो आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या दे रखा है? निर्वेद दे रखा है। अब शांति रस हो गया आपका, ठीक है। तो नेक्स्ट देखते हैं श्रृंगार रस का स्थायी भाव का है। अब श्रृंगार रस की स्थायी भाव यहाँ पूछा गया है तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? रति या फिर प्रेम हो जाएगा। क्या हो जाएगा? रति या फिर प्रेम हो जाएगा। जैसे आपका यहाँ पे संयोग श्रृंगार भी हो सकता है और वियोग श्रृंगार भी हो सकता है, ठीक है, दो प्रकार का हो सकता है। जैसे निशिदिन बरसत नयन हमारे सदा रहती पावत ऋतु हम पे जब ते श्याम सिधारे, तो ये आपका वियोग हो गया, मतलब उनके कृष्ण जी के वियोग में ये बोला जा रहा है, ठीक है। और दूसरा संयोग श्रृंगार कैसे हो जाएगा, जिसमें आपका प्रेम होगा तो वो क्या होगा, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, सह करे भौहन हंसे दैने कहे नटी काय। यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे संयोग रस हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है। तो आपको यहाँ पे सारे रस और रस के स्थायी भाव पता होने चाहिए, ठीक है। अब विस्मय का स्थायी भाव पूछा गया है तो विस्मय का यहाँ पे स्थायी भाव क्या हो जाएगा, अद्भुत। क्या होता है? अद्भुत होता है। नेक्स्ट है किलक अरे मैं नेहू निहारूं, इन दांतों पर मोती वारूं, इन पंक्तियों में कौन सा रस है, ठीक है। आप इसको एक दो से तीन बार आप पढ़ेंगे तो अपने आप आपको ये समझ में आ जाएगा कि यहाँ पे किसका है। क्या बोल रहे हैं, किलक अरे मैं नेह निहारूं, इन दांतों पर मोती वारू, यानी कि आप वो कृष्ण जी के या आपके राम जी के बारे में जो छोटे छोटे वो जब खेलते हैं तो उनके बारे में बात हो रहा। तो यहाँ पे ये कौन सा रस हो जाएगा आपका, वात्सल्य रस हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा ये, इसको वात्सल्य कर लीजिएगा। क्या हो जाएगा, वात्सल्य रस से हो जाएगा। नेक्स्ट नेक्स्ट है अति मलिन वृष भानुकुमारी, अधोमुख रहित उरद नहीं चितवत, ज्यों कत हारे थकित जुआरी छूटे, चिहुर बदन कुम्हलानी, ज्यों नलिनी हिम कर की मारी। ठीक है, अब यहाँ पे कौन सा रस हुआ है ये बताना है आपको। हास्य रस है, करुण रस है, विप्रलंभ श्रृंगार रस है या संयोग रस है। तो यहाँ पे क्या है, फिर से पढ़िए इसको। अति अति मलिन वृष भानुकुमारी, अधोमुख रहित उधर नहीं चितवत, ज्यो तत् हरि कथित जुआरी, छूटे चिहरू बदन कुम्हलानो, जो नलिनी हिमकर की मारी। मतलब यहाँ पे आप देख रहे हो कि किसी के प्रेम में पड़ी है पर वो कैसी है, दुख में है, ठीक है। तो इस तरीके के रस को क्या बोलेंगे, विप्रलंब श्रृंगार रस बोलेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है। तो सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है, श्रृंगार रस को माना जाता है। किसे माना जाता है, श्रृंगार रस को माना जाता है। और इसका जो स्थायी भाव होता है, इसका स्थायी भाव रति होता है और क्या होता है, प्रेम होता है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है कवि बिहारी मुख्यतः किस रस के कवि हैं। जो कवि बिहारी हैं वो ज़्यादातर कौन से रस की क्या करते हैं, आ, उनकी आ, आ, गाते हैं, तो वो उनका कौन सा रस होगा यहाँ पे, श्रृंगार रस है, वो श्रृंगार रस के कवि हैं। मेरे मेरे तो गिरधर गोपाल दूसरा ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। ठीक है, अब यहाँ पे कौन सा श्रृंगार है भाई? यहाँ पर भी आपका कौन सा है? श्रृंगार रस ही है। ठीक है, कौन सा रस है यहाँ पे? श्रृंगार रस है। और श्रृंगार रस का अभी हम लोगों ने पढ़ा स्थायी भाव क्या होता है? रति और प्रेम होता है। शोभित कर नवनीत लिए घुटरनु चलत रेणु तन मुंडित मुख दतीत लेप किए। इन पंक्तियों में कौन सा रस है? तो अब बच्चे की बात हो रही है तो वहाँ पे ममता यानी कि वात्सल्य यानी कि ममता, माँ का प्यार उसी का रहेगा। I hope आपको सेक्शन बहुत अच्छे से समझ में आ गया। अगर समझ में आया तो प्लीज़ इसको लाइक ज़रूर करिएगा और चैनल्स को फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपके जितने भी प्रैक्टिस सेट है आपको ऑन टाइम नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसको अच्छे से प्रैक्टिस कर सके। Because यहाँ पे अगर आप एग्ज़ाम को चाहें तो चाहिए तो जान लगा दीजिए, अब चाहिए तो फिर एग्ज़ाम को जाने दिए। सबको पता है अपॉर्चुनिटी को जाने नहीं देते हैं, जो भी अपॉर्चुनिटी हो उसको ग्रैब कर लो ताकि आपको जो आपका एम है वो कंप्लीट हो सके। नेक्स्ट है छंद का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? अब यहाँ पे छंद के बारे में, ठीक है, छंद जो छंद का शब्द है उसको छत धातु से बना होता है, ठीक है, और जिसका मतलब होता है खुश करना होता है। तो अब छंद कैसे होगा? तो छंद की अगर परिभाषा देखेंगे तो वर्णों या मात्राओं में नियमित संख्या के विन्यास से क्या कहते हैं उसे, उसमें छंद होता है, ठीक है। अब यहाँ पे छंद में क्या होता है, हम मात्राओं को काउंट करते हैं। छंद में क्या करते हैं, मात्रा, छंद और दोहे में हम मात्राओं को काउंट करते हैं, साथ साथ में पढ़ते जाएंगे और आपको समझाते जाएंगे। छंद का सर्वप्रथम उल्लेख कहाँ मिलता है? तो ऋग्वेद में क्या मिलता है, सबसे पहले इसका उल्लेख मिलता है। कोई भी छंद किस में विभक्त होता है, ठीक है। जब अब छंद को हम विभक्त कराएंगे तो वो चरणों में होता है, यति में होता है या फिर दोनों में होता है, ठीक है, आपको ये बताना है। तो जब हम कोई भी छंद को विभक्त करेंगे तो वो चरणों में भी होता है और यति में भी होता है। तो इस तरीके से जो करेक्ट आंसर हमारा पहुंच जाएगा वो क्या हो जाएगा, दोनों पहुंच जाएगा। नेक्स्ट मूव करते हैं, चारों चरणों में समान माताओं, माताओं नहीं मात्राओं, क्या हो जाएगा यहाँ पे, समान, समान मात्राओं वाले छंद को क्या कहते हैं, ठीक है। अब देखो, अब यहाँ पे क्या हो जाएगी, आपकी मात्राएं चलती हैं। कौन सी मात्रा चलती है, सम मात्रा चलती है, सम मतलब इवन यानी कि जैसे टू फोर सिक्स ये नंबर हो गए। विषम मात्राएं क्या हो जाती हैं, जैसे आपके थ्री फाइव इस तरीके से जो मात्राएं हो जाती हैं उनको विषम मात्राएं बोलते हैं, ठीक है। अगर जैसे कि हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं कि किस तरीके से मात्राएं होंगी, तो मात्राओं को आपको पता होना चाहिए कि कौन सी मात्रा के लिए क्या यूज़ करते हैं, ठीक है। अगर बड़ा की मात्रा होगी तो उसको हम क्या ले लेते हैं, दो ले लेते हैं, ठीक है, काउंट करते हैं। जितने भी छोटी ई की मात्रा होती है तो उसको हम क्या करते हैं, जैसे आपका आ, क्या हो गया, सबसे पहले छोटी ई, ठीक है, छोटा ऊ, ठीक है, ये आया। और क्या आया हम लोगों का, आ आया, इन सब के लिए हम एक एक मात्रा काउंट करते हैं। अगर यहीं पे बड़ी ई यूज़ हुआ है, बड़ा ऊ यूज़ हुआ है, बड़ा आ यूज़ हुआ है, किसी उसमें आ, कोई भी दोहा लिखा है, ठीक है, जैसे यहाँ पे लिखा है समान, ठीक है। अब एक एग्जाम्पल हम आपको यहाँ पे बता देते हैं कि समान के लिए आप किस तरीके से इसको देखेंगे। समान को अगर हम मात्राओं में चेंज करेंगे तो समान को हम कैसे चेंज कर सकते हैं, ऐसे आप दिए हुए दोहों को और छंदों को फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। जैसे लिखा है समान, हम क्या करेंगे, समान में सा है आ है तो यहाँ पे एक मात्रा, माँ में बड़ा की मात्रा है तो दो मात्रा है, और ना में कोई मात्रा नहीं है तो छोटा आ है तो एक है, तो इसको यहाँ पे क्या कर देंगे, फोर कर देंगे। तो इसकी मात्राओं की संख्या कितनी हो जाएगी, फोर। फोर मात्रा हो गई, मतलब कि ये कौन सी मात्रा हो गई, सम हो गए। इसके क्या चरण हो गए, सम चरण हो गए। ऐसे ही अगर हम दूसरा करेंगे, ठीक है, दूसरे में अगर हम लोग फाइंड करते हैं कि आपका ऐसे ही कोई भी फाइंड कर लो, ठीक है, चरणों का फाइंड करेंगे तो पहला वन, फिर पहला वन और फिर क्या हो जाएगा दूसरा, ये भी कितना आ गया, चार आ गया, ठीक है। तो जहाँ पे हमारा सम चरण आ जाएगा और आपका क्या हो जाएगा, विषम चरण आ जाएगा। तो यहाँ पूछा गया है चारों चरणों में समान मात्राओं वाले छंद को क्या कहते हैं, मतलब जिसमें क्या हो, सारी हो, तो उसको सममात्रिक छंद बोलते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि भैया इवन सारी मात्राएं आ गई, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, सममात्रिक छंद हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में सममात्रिक छंद कौन सा है? तो अब सममात्रिक छंद आएगा तो उसको दोहा बोलेंगे, सोठा बोलेंगे, चौपाई बोलेंगे या फिर ये सभी बोलेंगे। तो इसमें क्या होगा, जितनी चौपाई होती हैं वो कैसी होती हैं, सममात्रिक होती हैं, मतलब चौपाइयों में सम मात्रा के ही मिलते हैं। आप जो भी कोई आपको दोहा या कुछ लिखा है आप उसकी मात्राओं को काउंट कर लीजिए, इवन मात्रा आती है तो वो चौपाई कहलाएगी। नेक्स्ट है, जैसे यहाँ पे है ना लिखा है नहीं, तो नहीं में क्या है, ना में पहला है, ठीक है ना, इसके लिए हम बता रहे हैं सिर्फ ना में पहली मात्रा हो गई, हाँ में क्या हो जाएगा, छोटी ई की मात्रा है तो वन, ये कितना हो गया, टू हो गया। इसका करेंगे इसका फोर हो जाएगा, इसका भी क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा, इसका थ्री हो जाएगा। पहला आ हो गया, छोटे ऊ की मात्रा, फिर वन हो गया, फिर वन, ये हो गया थ्री हो गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या होगा, टू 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 ऐसे काउंट करके हम लोग करते हैं, तो इस तरीके से आपको यहाँ पे क्या हो जाएगा, पता चल जाएगा कि कितने मात्रिक हैं। तो जो ऊपर दिया है नहीं पराग नहीं मधुर मधु नहीं विकास यही काल, अली कली में ही बिंधियो आगे कौन हवाल। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा छंद है, सोहा, दोहा है, सोठा है, बरवे है या इनमें से कोई नहीं है। तो कौन सा है यहाँ पे, दोहा है, ठीक है। तो चलिए अब जान लेते हैं जो दोहा होते हैं तो आप कैसे पहचानेंगे कि ये आपका दोहा है।
दोहा में क्या होता है, जैसे आपको यहाँ पे लाइन दे रखी है, ठीक है, एक ये फर्स्ट लाइन है और ये आपकी क्या सेकंड लाइन है, ठीक है। इनको ही कैसे ब्रेक कर देते हैं ये आपको जानना पड़ेगा, ठीक है। इसको अच्छे से जान लीजिए कि इसको जानने के लिए कैसे करते हैं, ऐसे करते हैं, ठीक है। एक प्रथम चरण होता है, द्वितीय चरण होता है, तृतीय चरण होता है और चतुर्थ चरण होता है, ठीक है। यहाँ पे क्या देखा जाता है आपको कि आपके जो विषम चरण होंगे और सम चरण की मात्राएं कैसी होनी चाहिए आपकी, तेरह मात्राएं और ग्यारह मात्राएं, यानी कि आपकी अर्ध फर्स्ट और थर्ड में आपकी समान मात्राएं हों और आपका सेकंड और फोर्थ में समान मात्राएं होंगी, तो वो क्या बन जाएगा यहाँ पे, दोहा बन जाएगा। क्या बन जाएगा यहाँ पे, दोहा बन जाएगा। नेक्स्ट मूव करते हैं, शिल्पगत आधार पर दोहे से उल्टा छंद है, ठीक है। शिल्पगत अगर आधार पर देखा जाए तो दोहे से उल्टा छंद होगा, तो वो अगर उल्टा छंद हो जाएगा तो वो क्या बन जाता है, सोरठा बन जाता है। नेक्स्ट है, सुनु सिए सत्य असीम हमारी, पूजही कामना तुम्हारी। तो सुनु का क्या हो जाएगा, वन वन करके टू हो जाएगा क्योंकि छोटे ऊ की मात्रा है, ठीक है। सीए भी क्या हो जाएगा, टू प्लस टू हो जाएगा। सत्य क्या क्या हो जाएगा, ऐसे ही काउंट करेंगे, असीस हमारी का काउंट कर लेंगे, फिर इसका और इसका काउंट कर लेंगे, ठीक है। तो काउंट करना हमने आपको सिखा दिया। अगर आपको नहीं समझ में आया तो कमेंट बॉक्स में आप कमेंट करिएगा, तो एक छंद इसका हम छंद का एक अलग से एक वीडियो बना देंगे जो आपका एक सेपरेटली वीडियो रहेगा ताकि आपको समझ में आएगा। अगर इसी से समझ में आता है तो दैट्स वेरी गुड। इसमें क्या हो जाएगा, शून्य सीए सत्य असीम हमारी, पूजा ही कामना तुम्हारी। प्रस्तुत पंक्तियों में कौन सा छंद है, तो यहाँ पे कौन सा छंद हो जाएगा, चौपाई छंद हो जाएगा। कौन सा है, चौपाई छंद है। नेक्स्ट है, निज भाषा उन्नति आहे सब उन्नति को मूल, बिन निज भाषा ज्ञान के मिटे एन हुए मिटे हिये कौशूल। तो यहाँ पे आपको कौन सा पूछा गया, यहाँ पे क्या होगा, फिर से आप इनके मात्राओं को काउंट करेंगे और फिर उसके बाद बताएंगे कौन सा होगा आपका दोहा होगा। नेक्स्ट आपका है, जिस छंद के पहले तथा तीसरे चरण में तेरह और दूसरे और और दूसरे और चरणों दूसरे और चौथे चरण में क्या होती है, ग्यारह ग्यारह मात्राएं होती हैं, वह छंद कहलाता है। तो वह छंद क्या कहलाता है, दोहा कहलाता है। ये याद रख लीजिएगा। जिसके पहले और तीसरे चरण में क्या हो जाए, तेरह तेरह मात्राएं होती हैं और दूसरे और चौथे चरण में यानी कि सम में ग्यारह मात्राएं होती हैं, तो वो दोहा कहलाता है। नेक्स्ट है, रहीमन पानी राखिए बिन पानी सब सून, पानी गए ना उबरे मोती मानुष चून। यहाँ पे कौन सा छंद यूज़ किया गया है, फिर से आप काउंट कर लेंगे मात्राओं को और फिर आप बताएंगे ये भी क्या होगा आपका दोहा होगा। आई होप आपको सेक्शन अच्छे से समझ में आ रहा है। चलिए लास्ट के ये टेन क्वेश्चंस कर लेते हैं जो कि आपके अलंकार पे बेस्ड हैं। अलंकार का भी एक वीडियो बना हुआ है, आप जल्दी से जाके सर्च करिए प्लेलिस्ट में। अगर आपको नहीं मिलता है तो कमेंट बॉक्स में आप बताइएगा। फर्स्ट है आपका, उपमा तरनी आपका क्या है, तरनी तनुजा तट कमाल तरुवर छाय में कौन सा अलंकार है, ठीक है। तो पहले अलंकार की डेफिनेशन जान लीजिए। अलंकार को ऑर्नामेंट्स भी बोलते हैं और अलंकार मतलब एक आपका क्या है, आभूषण है, ठीक है। मतलब और जिस प्रकार सुवर्ण आदि के लिए आभूषण से ज़रूरत शोभा बढ़ाती है, उसी प्रकार जो काव्य हैं उनको सुंदर बनाने के लिए अलंकारों की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो जैसे अब हम कोई भी स्त्री है, वो कोई भी अगर सुंदर आभूषण पहनेगी तो वो आपको बहुत ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो उसी तरीके से अगर काव्य में भी अलंकार यूज़ किए जाएंगे, उसको मनमोहक बनाया जाएगा, तो वो जो काव्य है वो पढ़ने में और अच्छा लगेगा। तो वहाँ पे हम लोग अलंकार यूज़ करते हैं, ठीक है। तो अब चलिए देखते हैं अलंकार कौन कौन से होते हैं। अनुप्रास अलंकार होता है आपका, देखो शब्द अलंकार भी होते हैं, अर्थ अलंकार भी होते हैं, मतलब शब्द के आधार पे अलंकार होते हैं और अर्थ के अलंकार पे आधार पे भी क्या होते हैं, अलंकार होते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे अलंकार हैं, पर हम लोग वहाँ पे ये अलंकार करेंगे जो मोस्ट प्रोबेबली हैं और ज़्यादा ज़्यादा पूछे जाते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर छाए में कौन सा अलंकार है? तो जैसे जैसे अलंकार आएगा उसकी डेफिनेशन मैं बताती जाऊंगी। तो फर्स्ट क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा वो आंसर कौन सा हो जाएगा, यहाँ पे अनुप्रास अलंकार है। कौन सा अलंकार हो जाएगा यहाँ पे, अनुप्रास अलंकार है। तो अनुप्रास अलंकार क्या होता है, व्यंजन वर्णों की आवृत्ति, यानी कि एक ही बार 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 वर्ण आ जाए तो वहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाएगा, अनुप्रास अलंकार। देखिए यहाँ पे हम लोग क्या देखते हैं, यहाँ पे तन, तरनी में ता, तनुजा में ता, तट में ता, तमाल में ता, तरुवर में ता, ता का बार बार क्या हो रहा है, आवरण हो रहा है, बार बार आवृत्ति हो रही है। तो इसलिए अगर किसी भी वर्ण का बार बार आवृत्ति हो तो वो अनुप्रास अलंकार होता है। नेक्स्ट है चरर मरर खुल गए अरर रफस्टों में कौन सा अलंकार है, ठीक है। तो यहाँ पर भी क्या है, चरर मरर, तो हम लोग क्या देख रहे हैं, बार बार र र और अरर, तो रा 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 आ रहा है ना, तो यहाँ पर भी कौन सा अलंकार हो जाएगा आपका, अनुप्रास अलंकार है। नेक्स्ट है बड़े न हुजे गुगन बिनु विरद बड़ाई पाए, कहत धतूरे सो कनक गहनों गढ़ो न जाए। यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, तो यहाँ पे आपका कौन सा हो जाएगा, यहाँ पे है अर्थांतर्यांश है। कौन सा है, अर्था अर्थांतर्यांश अलंकार यूज हुआ है। यास वो अलंकार होता है, इसमें क्या होता है, जो आपका सामान्य का विशेष से, विशेष का सामान्य से समर्थन किया जाए, ठीक है। मतलब क्या हो जाएगा, अधिक व्यापी हो, ठीक है, जो बहुतों पर लागू हो, और सामान्य मतलब क्या है, अधिक व्यापी, जो बहुत चीज़ों पर लागू हो, और विशेष मतलब क्या होता है, अल्पव्यापी, जो थोड़े पर ही लागू हो जाए। तो वहाँ पे क्या कह देते हैं, अर्थाव्यंस, अर्था, अर्थांतर, न्यास बोलते हैं, मतलब अर्थ में अंतर आ जाएगा, ठीक है। जैसे बड़े न हूजे गुगन बिनु विरद बड़ी बाई, ठीक है, कहा धतूरे सो कनक गहनों गण न जाए। तो एक दूसरे के लिए क्या कह रहे हैं, प्रथम चरण में सामान्य बात कही जाती है, द्वितीय चरण में विशेष बात कह दी जाती है। प्रथम चरण में तो नॉर्मली कह दिए गए हैं, सेकंड में क्या कर दिया गया है, धतूरे सो कनक, मतलब उसको एक क्या कर दिया गया है, डेफिनेशन यानी कि एक एग्जाम्पल दे दिया गया है। नेक्स्ट है चरण कमल बंदो हरिराई में कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पे कौन सा अलंकार है, तो यहाँ पे जो अलंकार है वो कौन सा है, रूपक अलंकार है। क्या होता है, उपमेय में उपमान का आरोप यानी कि निषेध रहित रहता है। क्या है, उपमेय में उपमान का आरोप क्या होता है, निषेध, यानी कि मुख्य चंद्र है, ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा, रूपक अलंकार हो जाएगा। नेक्स्ट है कनक कनक ते सौ गुनी माकत्ता अधिकाए या खाए बौराए जग व पाए बौराए, इसमें कौन सा अलंकार है? तो यहाँ पे जो अलंकार है वो कौन सा अलंकार है, यमक अलंकार है। कौन सा अलंकार है, यमक। अब यमक अलंकार में क्या होता है, शब्दों की आवृत्ति होती है। जैसे यहाँ पे कनक कनक दो बार यूज हुआ है ना, तो कनक कनक एक ही शब्द दो बार, देखो अगर वर्ण यूज हो तो अनुप्रास अलंकार होता है, और अगर शब्द बार बार यूज हो तो वहाँ पे क्या होता है, आपका यमक अलंकार होता है। नेक्स्ट है नवल सुंदर श्याम शरीर में कौन सा अलंकार यूज है, तो यहाँ पे उल्लेख हो रहा है, क्या हो रहा है यहाँ पे, उल्लेख हो रहा है, तो ये आपका उल्लेख अलंकार है। नेक्स्ट है दिवसा आपका है दिवसावासन वसान का समय मेघमय आसमान से उतर रही है, वह संध्या सुंदरी परी सी धीरे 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 धीरे। तो यहाँ पे कौन सा अलंकार है, यहाँ पे अलंकार जो प्रयुक्त हुआ है वो कौन सा है, उपमा अलंकार है। कौन सा है, उपला, उपमा अलंकार है। इसकी डेफिनेशन क्या होती है, भिन्न पदार्थों का सदृश प्रतिपादन, यानी कि अलग-अलग तरीके से वो यूज़ किया जाए एक ही आ, पदार्थों को, तो वहाँ पे क्या हो जाएगा, उपमा अलंकार हो जाएगा। उसमें क्या होगा, जिसकी उपमा की जा सके, ठीक है, और, और जिससे उप जिसकी की जा सके, ठीक है। दूसरा क्या हो जाएगा, उप उपमेय क्या होगा, जिसकी उपमा की जा सके, और उपमान क्या हो जाएगा, जिसे उपमा दी जा सके, एक को दे रहे हैं और एक की कर रहे हैं, ठीक है। दोनों के समान गुण धर्म होंगे, उपमेय और उपमान में जो पाया जाने वाला उभयनिष्ठ गुण होगा वो दोनों कैसा होगा, समान होगा। और सादृश्यवाचक शब्द की बात करेंगे तो उपमेय व उपमान में समता जो होगी वो कैसी होगी, एक जैसी होगी। जैसे सा, ऐसा, तैसा, ज्यों, स्यो, सदृश, समान, आपको इस तरीके से उसमें क्या हो जाएगा, अ, देखने को मिलेंगे। नेक्स्ट मूव करते हैं, तीन बेर खाती थी वे तीन बेर खाती है में कौन सा अलंकार है। अब तीन बेर खाती थी, तीन बेर खाती है में यहाँ पे कौन सा अलंकार हो जाएगा, यमक अलंकार हो जाएगा। कौन सा अलंकार हो जाएगा, यमक। नेक्स्ट है, अब अली रही गुलाब में अपत कटीली डार में कौन सा अलंकार है? यहाँ पे जो अलंकार प्रयुक्त हुआ है वो कौन सा है? अन्योक्ति अलंकार है। कौन सा? अन्योक्ति। नेक्स्ट है, अति मलिन वृषभानु कुमारी अधोमुख रहित उर्धि नहीं चितवत ज्यो थर हरि कथित जुआरी, छूटे चीरू बदन कुमलानी ज्यो नलिनी हिमकर की मारी। ठीक है, यहाँ पे कौन सा अलंकार है? यहाँ पे जो अलंकार यूज है वो कौन सा अलंकार यूज है? उपमा अलंकार यूज है। आई होप आपको इस सेक्शन बहुत अच्छे से समझ में आया है। Thanks for watching and please in comment और कमेंट में ये बताइए आपके आउट ऑफ हंड्रेड कितने सही हुए हैं।